देखिए, एक polynomial से रिलेटेड क्वेश्चन है, क्वेश्चन बड़ा ही डिफरेंट टाइप का है। क्या टेक्निक्स हो सकती है, क्या बातें लॉजिक्स दिमाग में आने चाहिए वो बताता हूं इस क्वेश्चन में। यहां पे लिखा let f x be a polynomial of degree 4 and f n equal to n plus one. Number one, f x एक polynomial है जो degree 4 की इक्वेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है and f n equal to n plus one, n की वैल्यू दी है 1 2 3 4, यानी आपके पास गिवन है f n equal to n plus one, जहां पर आप एन के प्लेस पर 1 2 3 और 4 पुट कर सकते हैं। Now if f zero equal to 25 then f five पूछा है आपसे। अब देखिए आपके पास एक ऐसी इक्वेशन होनी चाहिए जो 4 degree polynomial भी बताए और जिसमें अगर मैं 1 रखूं तो पहले सबसे पहले तो अगर मैं इसमें 0 रखूं तो मुझे 25 मिलना चाहिए, number one thing. Number two, अगर 1 रखूं तो 1 पे कितना मिलना चाहिए, 2। अगर मैं 2 रखूं, अगर मैं 2 रखूं तो मुझे 3 मिलना चाहिए, 3 रखूं तो मुझे 4 मिलना चाहिए और 4 रखूं। अब इस तरह के कंसेप्ट को समझिएगा ध्यान से, बड़ा सिंपल तरीके से बता रहा हूं कि आप ऐसी एक इक्वेशन मान लो कि f x equal to, ठीक है, lambda into x minus one, x minus two, x minus three, x minus four, ठीक है, लैम्डा नहीं भी लिख, ये 4 डिग्री, ये हो गया x minus one, x minus two, ध्यान देना, lambda into x minus one, x minus two, x minus three, x minus four, ठीक है, plus x plus one. Why x plus one? Because अगर मैं यहां पर समझिएगा, सबसे पहले अगर मैं 1 रखूं तो क्या मिलेगा बताइए। अगर मैं 1 रखूंगा तो क्या मिलेगा बोलो। अगर मैंने 1 रखा तो मुझे मिलेगा ये 0 और यहां मिलेगा 2, यानी बैलेंस हो रही है, ठीक। अगर मैंने बैलेंस हो रही है ना, अगर मैंने 2 रखा और ये देखिए 4 डिग्री की इक्वेशन के लिए x की पावर 4 आ जाएगा, 1 2 3 4 पुट कर सकते हो। अगर मैं 2 रखूं तो ये 0 वो 3 मिलेगा, अगर मैं 3 रखूं तो वो ये 0 वो 4 मिलेगा, और अगर मैं 4 रखूं तो यहां पर ये 0 ये 5 मिलेगा, राइट। इसका मतलब हमारे साथ कोई दिक्कत नहीं, हम ऐसी एक polynomial मान सकते थे। अब लैम्डा कैसे निकालेंगे बता रहा हूं। अब सबसे पहले f0 हमारे पास है 25, तो अगर मैं यहां पर 0 रख दूं तो यहां पे बताइए क्या आएगा, लैम्डा इंटू वन इंटू मतलब minus one minus two minus three minus four plus one, क्योंकि यहां पर x के प्लेस पे 0 रखा है, तो ये कितना दिया है 25 equal to 24 lambda plus one, यानी लैम्डा इक्वल टू 21 आ जाएगा। ये लैम्डा की वैल्यू आ गई। अब लैम्डा की ये वैल्यू आ गई तो आपके पास एक तरह से polynomial इक्वेशन की इक्वेशन मिल गई, x minus one, x minus two, x minus three, x minus four plus x plus one. अब आपसे क्या पूछा है, अब जो पूछा है बता सकते हैं। जैसे आपसे पूछा f5, तो 5 निकालने के लिए 5 minus one four, five minus two three, five minus three two, five minus four one plus five plus one कर लो।
24 प्लस 6, तो आंसर इज 30। 30 इज अ राइट आंसर। दिखने में बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड टाइप का क्वेश्चन था, पर बहुत ही लॉजिकल तरीके से सोचना कि पॉलिनोमियल इक्वेशन जब भी बोले तो 4 डिग्री की इक्वेशन का लॉजिक ये होता है। अब मैंने इसमें एक ही बात को दिमाग में रखा और वो ये था कि lambda into x minus one, x minus two, x minus three, x minus four, x plus one लिख दिया, क्योंकि अगर मैं यहां पर 1 रखूंगा तो ये पूरा 0 और ये 2 हो जाएगा जो क्वेश्चन में गिवन है। इस कंडीशन ने इस क्वेश्चन को आपको इजीली करवाया सॉल्व। 2 रखा तो 3, 3 रखा तो 4, 4 रखा तो 5, और ये रखने के बाद आपको समझ में आ गया कि ये इक्वेशन हो सकती है, ये 4 डिग्री की पॉलिनोमियल हो गई। इसमें लैम्डा अननोन है पर ये ओवरऑल 4 डिग्री की इक्वेशन हो गई जो इस कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर रही है। अब आपने 0 रखा तो 0 रखने पे आपको लैम्डा मिल गया। लैम्डा अननोन क्यों लिया? क्योंकि मैं अपनी तरफ से ये नहीं मान सकता कि x की पावर 4 का कोएफिशिएंट 1 है, हो सकता 1 हो सकता 2 हो सकता 3 हो, इसलिए मैंने लैम्डा लिखा। पर इसको सॉल्व करने पे लैम्डा 1 आया, लैम्डा 1 आया तो मेरे पास पॉलिनोमियल लिया गया। अब आपसे f5 पूछे या F10 पूछे या F20, आप इस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते थे।